आज अठारा मौरा में चादाउसाओ 42 हिज्री 6 सेप्टेंबर 2020 बरोजे इत्वार ग्लोबल अगर बात करें कोविड-19 की तो फिलाल जो एक्टिव है जो एक्टिव कुरोना से मुतासिर है वो 7 मिलियन है और जो लोगों की देथ हुई है इंतिकाल हुआ है या मुत्य हुई है वो 881,000 है नहीं 8,081,000 है और जो रिकवर हुए है शिफायाब हुए है जिनको ठ हाँ ह कही तेदाथ ठीक हुई है यह करेंट स्टैठेस है अलमी अलमी के जो रिकॉर्ड है वर्ल्ड रिकॉर्ड का है यह जो करन्ट स्धाटेस है और साधिया के अंदर माशालध Lock down तीन फिगर में आ गया है और आइस्ता आइस्ता कम हो रहा है और दुबै के अंदर भी जैसा कि आप लोग जानते हैं कुविट जो है अभी यहां पर तक्रिमन अल्मोस्त ब्रेक लग चुके हैं लेकिन इंडिया जो है अभी थर्ड रैंक के उपर है और वहां पर कंट्रोल कर हैं उमीद करते हैं कि कंट्रोल हो जाएगा सौधी अरब में मकेश शरीफ समय कई इलाखों में बारिश होने की संभावना है यह बारिश कभी भी किसी वक्त भी हो सकती है दिफाल मदेनी वालों ने इंफॉर्म किया है कि बच्चों को खास ख्याल रखे बाहर मत लेके हैं तो आप लोग थोड़ा एत्याती तदाबीर को इस्तेमाल करते हुए आप लोग घर के बाहर निकले वनना आप लोग घर के बाहर घर जरूरी मत निकली जैसा कि आपको पता है मदे भारत मेशन के ओपर जो फ्लाइट चल रहा है चार्ट फ्लाइट अगर आप इंडिया कम फस्सर्विस में आपको एर इंडिया जो है जो रेट्स दे रहा है वो बड़ों के लिए जो है 1361 रियाल है 1361 और बच्चों के लिए 1061 है और इंफैंट यह दो साल से या दो साल की उमर की नीचे हो तो उनके लिए 193 रियाल है यह सबसे बेस्ट रेट है अभी तक का और उसी तरह अगर किसी के पास यह फस्कम फस्सर्विस का नहीं है अगर वहाँ पे इंडियन एंबेसी का लिखाए वे नहीं है तो फिर उनको पूरा लेट देना पड़ता है तो आप लोग अगर नहीं भी लिखा है फस्कम फस्सर्विस के तहता अगर आप जाके लेते हैं सि कि कानुही साओधियरब के अंदर वह वाहिड एजन्ट है जहां पे जिदा रियाद और दमाम के लिए वो उसके उपन है सर्विसस तो आप लोग ज़रूरी इन से लीजिए और यह फिसिलिटी का इस्तेमाल कीजिए यह दो हफते के लिए फिलाइट है दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं माशा Allah हमारे पास वरिश्पत्रिकार है शोईब भाई जो मुंबई से रिपोर्टिंग करते हैं खास हमारे लिए और काफी सीनियर है और वो जो है माशा ऑला मुंबई के अंदर जो है टा,-इमस अफ इन्डिया और कई पत्री कारिता में उन्होंने जो है कई न को माइक हवाले कर रहा हूं उदर की हालत बताइए बंबाइ में कैसा है मौसम का हाल आपका स्वागत है मौंबई से श्वेभ अबीब की रिपोर्ट है आज मौंबई में तीन दिन से स्टापमान काफी काफी बढ़ चुका है और लोग गर्मी से अहांकार मचा रहे हैं मौसम विबाग की माने तो मौसम विबाग ने ये आगह किया है कि आने वाली कुछ और दिनों तक गर्मी का प्रकौप ऐसे ही जारी रहेगा दोस्तों आज मैं आपके लिए टेकनिकल नियूस लेके आया वाहूं इस्पेशली उन बच्चों के लिए जिन घरों में लाइट नहीं है या वो गरीब लोग जो लाइट को पैसा नहीं दे सकते हैं उनकी घर में लाइट चले गई या वो लोग जो गौँ में हैं उन सुब की मदद के लिए मैं आपके लिए एक अविशकार एक इन्वेंशन मैं लेके आया वाहूं इसको जरूर देखिए और मुझे फीड़बैक जरूर दीजिए ये मैगनेटिक फ्री लाइट है इसमें आपको एक पैसे कभी खरचा नहीं है और ये जब आप उनके पास माशाला टेकनोलोजी है नौलेज है लेकिन शायद ऐसा बनाने का हुनर उनके पास नहीं है जिसकी वज़े से बिचारे जो है पढ़ने के लिए रातों में लाइट नी है शायद स्ट्रीट लाइट में जाके पढ़ते हैं उन लोगों के लिए ये बहुत बड़ एक हमारी तरफ से एक बड़ बड़ा गिफ्ट है तादा गल्फ नीउस के तरफ से उन माबाब के लिए उन बच्चों के लिए जो मेहनत से पढ़ते हैं और स्ट्रीट लाइट के नीचे बैटते हैं अब ये आप देखिए ज्यादा खर्चा भी नहीं है और आपको पूरी कर जरिया भी बनेगा बेरी गुजारिश है उन हुनहार बच्चों से जो जिनके माबाब के पास पैसे नहीं है वो ये बनाए एक इन्वेंशन करें और इसके अंदर कुछ और एक्स्ट्रा करें करके आप जो है इसको बेच सकते हैं अपने माबाब को दे सकते हैं मार्केट में लाउंच कर सकते हैं याद रखिए जब एडिसन जब एडिसन पांच भी किलास बराबर से पास नहीं कर सका और वो जब अपना दिमाग इस्तेमाल किया बार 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 दिमाग इस्तेमाल किया और लाइट बनाया उसके बाद में ना जाने हजारों उसने जो है माश सेट करके रख दिया है ऐसे चीजां आप लोग भी कर सकते हैं जब एडिसन करा तो आप लोगों के अंदर तो माशालला नालेज है और आप लोग आज के टेम पे आई वे हैं जहां पे लैप टॉप है जहां पे मुबाइल है जहां पे स्मार्ट टेलिफोन है और सबसे बड़ हो जी है चाहिए आप कुछ सिकेवे हो ना हो थोड़ा सा दिमाग अगर इस्तेमाल करेंगे याखीनन आप खुद आज जिस अमर में भी है वो अमर में आप साइंटिस बन सकते हैं अपने माबाप का नाम रोशन कर सकते हैं मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है बच्च से लेकिया है और अपने माबाप का राम रोशन करें और मेरी माबाप से भी बिंती है वो इसको सीके समझे और मार्केड में इसको बेचे आपके लिए भूत फैदामन होगा ये अपने मेरी मैं अपने में अबर में hiking घardi हैं मैंकरों और वोग जिएे下 के समझे ओता तो का का क्यों ऊовतPhone मेरी मैं अपने ये आपके टे लोगह से लिए के सुगपरें स्पना सु committing जThe झाल झाल आज मैं आपके सामने मसाज ऑईल के बारे में कुछ इंफर्मेशन देना चाहता हूँ मसाज ऑईल डियेक्शन कमपनी का भेतिरीन मसाज ऑईल है जो फाइनस्ट पॉम ऑईल और गैनो डर्मा को मिक्स करके बना गया है गैनो डर्मा एक तिवे नभी पॉड़ेक्ट है मैं आपको इंशालला मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको दाके जरूर देखना चाहिए तो ये गैनो डर्मा और पाम माईल को मिस्ट करके ये बनाया गया है और ये बहतरीन आपको स्पॉर्ट पे आपको दर्द से छुटकारा देगा किसी भी खिसम का दर्द हो आपको जस शेक करें और जिस जगह पे दर्द है वहाँ पे आप मसाच करें नीचे से उपर आपका दर्द इंशालला थोड़ी देर में दुर हो जाएगा आपको मैं एक बात ये भी बता दूँ कि ये आपको पैर में पीट में या गर्दन में कहीं पे भी किसी भी जगह में चाहे बच्चाओं को बुड़ों को नवजवान को घुटनों में पैरों में जहां कहीं भी दर्द है इसको शेक करके चंड डॉप्स लगाना है आप स्क्रिन के उपर अरभी में इंगलिश में उर्दू में हिंदी में तमाम लैगवेंजेस में इंफरमेशन देख सकते हैं इसके बारे में अगर आपनों को मजीद कुछ चाहिए इंफरमेशन तो आप मेरे को वेबसाइट हमारा जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पे आप कमेंट कीजिए ये बहतरीन चीज़े आप इसको ज़रूर एक मरतबा इस्तेमाल कीजिए और मैं आपको एक बाद यह भी बता द झाल